तत्कालीन गवर्नर जनरल सर मौरेस हैलट ने 6 मार्च 1941 को चौक स्थित घंटाघर का शिलान्यास किया था। नीचे एक पटिया बनाई गई थी, जिसके नीचे इसके उद्घाटन का पत्थर लगाया गया था। ये वो पटिया थी जहां आज़ादी के लिए विचार विमर्श होता, योजनाएं बनाई जाती। उस समय न तो रेडियो था न कोई अन्य साधन। स्पेशल व महत्वपूर्ण सूचनाओं के लिए टाउन हॉल पर एक रूम बनाया गया जहां से सुबह शाम समाचार प्रसारित होते थे, जिन्हें घंटाघर पर लाउडस्पीकर द्वारा सुना जाता था। कांग्रेस पार्टी के अधिवेशन में प. नेहरू यहां आए थे। यहां से गुजरते उन्होंने यहां खड़े होकर लोगों को संबोधित किया था। इसके बाद ही रोड का नाम नेहरू रोड पड़ा था। पहले नाम अहमद रोड था। पटिया वह पवित्र स्थल है जहां बैठकर राजनीति की जाती थी। रात भर बैठ के चलती। चारों ओर से अंग्रेजों के किए जुर्मों की खबर आने का इंतजार होता। स्वतंत्रता प्राप्ति पर यहाँ इसी पटिया पर जश्न मनाया गया, मिठाइयाँ बांटी गई। लेकिन अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को गुलामी की निशानी मानकर इसे तोड़ दिया गया। किंतु श्री भगवती प्रसाद सक्सेना एडवोकेट के पुत्र श्री मैकुलाल ने इस पटिया को स्वतंत्रता की निशानी मान अपने पिता की स्मृति में इस घंटाघर का निर्माण कराया। अब हर शाम शहर की राजनीतिक चर्चाओं का अड्डा बन गई थी ये पटिया। स्व.विमल तिवारी एवं ब्रह्म दत्त की राजनीति का सफर यहीं शुरू होकर यहीं समाप्त हुआ। फर्रुखाबाद की राजनीति के सफर की दास्तान यहीं शुरू हुई और आज यहीं समाप्त होगी। यहाँ दो दरवाजे भी थे जिन्हें पहले ही जमींदोज किया जा चुका है। हमारे यहाँ धरोहरों को ध्वंस करने की परंपरा रही है। अब ये पटिया व घंटाघर हमारे बीच नहीं रहेगा। आपको कैसा लगेगा कमेंट में लिखकर बताएं।